नमस्कार, आज के वेबिनार की थिम आत्मनिर्भर, इन डिफेंस, कॉल टू एक्शन, देश के इरादों को स्पष्ठ करती हैं। बीते कुछ वर्षों से भारत अपने डिफेंस सेक्टर में जिस आत्मनिर्भरता पर बल दे रहा है, उसका कमिट्मेंट आपको इस वर्ष के बजेट में भी दिखेगा। सात्यों गुलामी के कालखन में भी और आजादी के तुरंत बाद भी हमारी डिफेंस मैनिफेक्टरिंग की ताकत बहुत ज़्यादा थी। दूसरे विश्वयूत में भारत में बने हत्यारों ने बड़ी भूमी का निभाई थी। हाला कि बाद के वर्षों में हमारी ये ताकत कमजोर होती चली गई। लेकिन ये दिखाता है कि भारत में शमता की कभी कमी न तब थी न कमी अब है। साथियों सुरक्षा का जो मुर्ज सिधांत है वो यह है कि आपके पास अपना कस्टमाइज और यूनिक सिस्टम होना चाहिए। तब ही वो आपकी मदद करेगा। अगर दस देशों के पास एकी तरह के डिफेंस उपकरण होगे तो आपकी सेनाओं की कोई यूनिकनेस नहीं रहेगी। यूनिकनेस और सर्प्राइज अलिमेंट ये तब ही हो सकते हैं जब उपकरण आपके खुद के देश में विक्सित हो। सात्यों, इस साल के बजेट में देश के भीतर ही रिसर्च, डिजाइन और डेवलप्मेंट से लेकर मैनुफेक्टरिंग तक का एक बाइप्रेंट इको सिस्टिम विक्सित करने का ब्लूप्रिंट है। रक्षा बजेट में लगभग सत्तर परसेंट सिर्फ डोमेस्टिक इंडस्ट्री के लिए रखा गया है। डिपेंस मिनिश्ट्री अब तक दो सो से भी जादा डिपेंस प्लेटफर्म और एक्विप्मेंट की पॉजिटिव इंडिजनाइशन लिस्ट जारी कर चुकी है। इस लिस्ट की घोशना के बाद डोमेस्टिक प्रोकॉर्मेंट के लिए लगभग 54,000 करोड रुपी करीब 54,000 करोड रुपी के कॉंट्रेक्ट साइन किये जा चुके हैं। इसके अलावा साड़े चार लाग करोड रुपी से जादा मुल्ले के उपकरणों से जूड़ी खरीद पक्रिया भी अलग-अलग स्टेजिजिंग में हैं। बहुत जल्द तीसरी लिस्ट भी आने वाली है। यह दिखाता है कि हम देश में ही डिपेंस मैनिफेक्टिरिंग को किस तरह सपोर्ट कर रहे हैं। साथियों, जब हम बहार से अस्त्र सस्त्र लाते हैं, तो उसकी प्रक्रिया इतनी लब्बी होती है कि जब वो हमारे सुरक्षा बलो तक पहुंचते हैं, तब तक उसमें से कई आउट्डेटर हो चुके होते हैं, इसका समाधान भी आत्म निरभर भारत अभ्यान और मेकिन इंडिया में ही है। मैं देश की सेनाओं की भी सराना करूँगा कि वो भी डिपेंस सेक्टर में भारत की आत्म निरभरता का महत्व समझते हुए बड़े महत्वपुन नेड़े ले रहे हैं। आज हमारी फोच के पास भारत में बने साजो सामान होते हैं, तो उनका आत्म विश्वास, उनका गर्व भी नई उचाई पर पहुंता है। और इसमें हमें सीमा पर ढटे जवानों की बावनाओं को भी समझना चाहिए। कम होका मिल गया। वहाँ जो जवान तैनात रहते थे उन्होंने चर्चा के दोरान मेरे सामने एक बात कही थी। और वह बात मेरे मन को छू गई थी। उन्होंने कहा था कि वागा बॉडर पर भारत का जो गेट है वह हमारे दुश्मन के गेट से थोड़ा छोटा है। हमारा गेट भी बड़ा होना चाहिए। हमारा जन्ना उससे उच्चा होना चाहिए। यह हमारे जवान की भावना होती है। हमारा देश का सैनी इस भावना के साथ सीमा पर डटा रहता है। भारत में बनी चीजों को लेकर उसके मन में एक अलग स्वाविमान होता है। इसलिए हमारे जो रक्षा उपकर्ण होते हैं उनकी लिए हमें अपने सैनीकों की भावनाओं का आदर करना चाहिए। यह हम तभी कर सकते हैं जब हम आत्मनिर्वर होंगे। सात्यों पहले के जमाने में युद्द अलग अलग तरीके से होते हैं। पहले युद्द के साजों सामान में परिवरतन आने में दसकों लग जाते थे। लेकिन आज युद्ध के हथियारों में देखते ही देखते बढ़लावा जाता है। आज जो सस्त्र है उन्हें आउट अपडेट होने में समय नहीं लगता है। जो आधुनिक टेकनोलोजी आधारी जद्यार है, वो तो और भी जल्दी आउट अपडेट हो जाते हैं। बढ़ा सावर्थ है। इस ताकत को हम अपने रक्षा क्षेत्र में जितना ज्यादा इस्तमाल करेंगे, हमें उतने ही सुरक्षा में हम आस्वस्त होंगे। जैसे अब साइबर सेकुरिटी के बाद ले ले, अब राई काई वो ये घतियार बन गया है। और वो कोई सिरफ डिजिटल एक्टिविटी के लिए सिमित नहीं रह गई है। ये राष्ट की सुरक्षा का विशह बन चुका है। साथियों, ये भी आप भलीपाती जाते हैं कि डिफेंस सेक्टर में हमेशा किस तरह का कंपणिशन रहा है। पहले के समय में बाहर की कंपणियों से जो जामान सामान खरीदा जाता था। उसमें अक्सर भाती भाती के आरोप लगते थे। मैं उसकी गहराय में जाना नहीं चाहता हूँ। लेकिन ये बाद सही है कि हर खरीदी से विवात पैदा होता था। अलग अलग मैनुफरक्चर के बीच जो कंपडिशन होता है। उसके कारण दूसरे के प्रोड़क को निचा दिखाने का अभियान निरंतर चलता रहता है। और उसके कारण confusion भी पैदा होता है, आशंका भी पैदा होती है और प्रश्चाचार के धरवाजे भी खुल जाते हैं। कौन सा हत्यार अच्छा है, कौन सा हत्यार खराब है, कौन सा हत्यार हमें उपयोगी है, कौन सा उपयोगी नहीं है। इसे लेकर भी बहुत confusion क्रियेट किया जाता है, बहुत योजनापुर्व किया जाता है, कौर्परेट वल्की लड़ाई का वो हिस्सा होता है, आतम अंदिर भरत भारत अभ्यान से हमें ऐसे अनेक समस्याओं का भी समाधान मिलता है। Friends, जब पूरी निष्टा के साथ संकल्प लेकर हम आगे बढ़ते हैं, तो क्या परणा माते हैं, इसका एक बहतरीन उधारन हमारी ओर्डिनेंस फेक्टरिया है। हमारे रक्षा सच्चीव ने अभी इसका बड़ा वरण भी किया। गत्वरस के पहले हमने साथ नई डिभेंस पब्लिक अंडर्टेकिंग्स का निर्मान किया था। आज ये तेजी से बिजनेस का विस्तार कर रही है। नए मार्केट में पहुँच रही है। एक्सपोर्ट के ओर्डर्स भी ले रही है। ये भी बहुत सुखद है कि बीते पांक-छे सालों में डिपैंस एक्सपोर्ट में हमने छे गुना वुद्धी की हैं। आज हम पचरतर से भी जागा देशों को मेड इन इंडिया डिफेंस एक्विपमेंट्स और सर्विसे दे रहे हैं। मेक इन इंडिया को सरकार के प्रोच्छान का परणाम है कि पिछले साथ सालों में डिफेंस मैनिफेक्ट्रिंग के लिए तिन सो पचास से भी अधिक नए इंडिस्ट्रियल लाइसेंस इशु किये जा चुके हैं। जबकि 2001 से 2014 के 14 वर्सों में सिरफ 200 लाइसेंस जारी हुए थे। फ्रेंट्स प्राइबेट सेक्टर भी डियार रियो और डिफेंस प्लस डिपेंस प्लस डिपेंस प्येशुस इसकी बराबरी पर आएं। इसलिए डिपेंस आर एंडी बजेट का 25 परसेंट इंडस्ट्री, स्टार्ट अप्स और एकडमिय के लिए रखा गया है। बजेट में स्पेशल परपज वेहिकल मोडल की ववस्ता भी की गई है। ये प्राइवेट इंडस्ट्री के रोल को सिर्फ एक वेंडर या सप्लायर से आगे एक पार्टनर के रुप में स्थापीत करेगा। हमने स्पेश और ड्रोन सेक्टर में भी प्राइवेट सेक्टर के लिए नई संभावनाये बनाई हैं। उत्रप्रदेश और तमिलनाडु के डिपेंस कोरिडोर्स और इनका पी एम गति शक्ती नेस्टर मास्टर प्लान के साथ इंटिग्रेशन देश के डिपेंस सेक्टर को जरूरी ताकत देंगे। साथियों, ट्रायल, टेस्टिंग और सर्टिफिकेशन की व्यवस्ता का ट्रांस्परंट, टाइम बाउन, प्रेग्मेटिक और निश्पक्ष होना एक वाइब्रेंट डिपेंस इंडिस्टर के विकास के लिए बहुत जरूरी हैं। इसके लिए एक इंडिपेंडेंट सिस्टिम समस्याओं को दूर करने में उप्योगी सीथ हो सकता है। इसे देश में जरूरी स्किल सेट के निर्माण में भी मदद मिलेगी। फ्रेंट्स आप सभी से देश की बहुत सारी उम्मीदे जुड़ी हुई है। मुझे विस्वास है कि इस चर्चा से डिपेंड सेक्टर में आत्मन निर्भरता के लिए नए रास्ते बनेंगे। मैं चाहता हूँ आज सभी स्टेक होडर से हम सुनना चाहते हैं। हम आप लोगों को लंबे भाशन देना नहीं चाहते हैं। यह आज का दिवस आपके लिए हैं। आप प्रेक्टिकल चीजे लेकर क्या हिए बताइए। अब बजेट निजारिद हो चुका है। एक अप्रिल से नया बजेट लागू होने वाला है। हमारे पास तैयारी के लिए यह पुरा महिना है। हम इतना तेजी से काम करें कि एक अप्रिल से ही चीजे जमीन पर उतरना शुरू हो जाए। यह जो एक्सराइज है ना इसलिए है। हमने बजेट को भी एक महिना प्रिपॉन करने की पद्दती डेवलप की है। इसके पीछे भी इरादा यह है कि हमें एक्चुली बजेट लागू होने से पहले सभी डिपार्टमेंट को, स्टेक होलर्स को, पब्लिक प्राविट पार्टरसिप मोडिल को तैयारिया करने का पूरा अवसर मिले। ताकि हमारा समय बरबाद न हो। मैं आप सबसे आगरह करता हूँ। यह देश भक्ति का काम है। यह देश सेवा का काम है। हम आईये, मुनाफा कब होगा कितना होगा वह बात में सोचिए। पहले देश को ताकतवर हम कैसे बनाए इस पर सोचिए। मैं आपको निमंत्रन देता हूँ। और मुझे खुची है कि आज हमारी सेना, सेना के हमारे तीनों आंग, बड़े उमंग और उत्सा के साथ इन कामों में पूरी इनिशेटिव ले रहे हैं। पोच्छान दे रहे हैं। अम यह मोका हमारे प्राइवेट पार्टी के लोगों ने खोना नहीं चाहिए। मैं फिर एक बार आपको निमंत्रन देता हूं। मेरी आप सबको बहुत बहुत शुब कामना है। धनिवाद।